Hello and welcome to all. Today our topic is Coulomb's law. आप में से कई बच्चों को coulomb's law के बारे में पता होगा, तो आप वीडियो को पॉज करेंगे और यहाँ दिए गए क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इसका आंसर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के थ्रू मैच करेंगे। तथा जिनको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में प्रॉब्लम हो रही है वो वीडियो को पूरा वॉच करें। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं।
तो अगर दो पॉइंट चार्ज के बीच में हमें फोर्स देखना है तो उसको हम किससे देखेंगे, coulomb's law से। अब यहाँ पे एक टर्म आया है पॉइंट चार्ज, तो इसको बता दे पॉइंट चार्ज होता क्या है। सो, आप देख सकते हो, if two charge body whose size is very small comparison to the separation between them, the charge body is considered as a point charge. कहने का मतलब ये है, यहाँ पे मान लेते हैं कोई चार्ज बॉडी है। अब ये चार्ज बॉडी है तो कई सारे इलेक्ट्रॉन ने इसे चार्ज किया होगा, या तो इलेक्ट्रॉन आया होगा या ट्रांसफ़र हुआ होगा। अगर ये एक चार्ज बॉडी और कोई दूसरे चार्ज बॉडी के बीच का सेपरेशन काफ़ी ज़्यादा है तो इस चार्ज को मानते हैं कि ये पूरा का पूरा चार्ज एक पॉइंट की तरह वर्क करता है। इस पूरे चार्ज को हम मानेंगे कि ये पॉइंट की तरह वर्क करेगा, तो इसी दोनों को क्या बोलेंगे, पॉइंट चार्ज बोलेंगे। अब आखिर पॉइंट चार्ज बनाने का कॉन्सेप्ट आया क्यों? ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर हम इन दोनों इसके बीच की दूरी को कम कर देते हैं और इस चार्ज के पास पहुंचते हैं तो यहाँ पे अब हमें अलग-अलग इलेक्ट्रॉन दिखने लगेंगे ज़्यादा नज़दीक आने पे। और आप ये ध्यान रखिएगा कि हर एक इंडिविजुअल इलेक्ट्रॉन अपना एक इलेक्ट्रिक फील्ड रखता है, तो यहाँ पे पास आने पे आपको कई सारे इलेक्ट्रिक फील्ड दिखने लगेंगे, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि आखिर पॉइंट है कहाँ पे। तो अगर हम दूर से इसे देखने की कोशिश करेंगे तो सारे का सा, मतलब सारे इलेक्ट्रॉन का एक कंबाइन इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है और वो किसी एक पार्टिकुलर पॉइंट पे एक्ट होता है, तो उसी पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, पॉइंट चार्ज बोलते हैं। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट किसका है, पॉइंट चार्ज का है। तो आते हैं फिर से अपने coulomb's law पर, और आप आई होप कि ध्यान रखोगे कि पॉइंट चार्ज का मतलब क्या होता है। तो coulomb's law में देखते हैं।
तो मान लेते हैं दो पॉइंट चार्ज है, एक है Q1 और दूसरा है Q2, जिनके बीच की दूरी क्या है, इनके बीच की दूरी है स्मॉल आर। तो Q1 Q2 दो पॉइंट चार्ज है जिनके बीच की दूरी क्या है, स्मॉल आर है। अब दोनों जो पॉइंट चार्ज हैं ये एक जैसे मैग्नीट्यूड के हैं, मतलब अगर दोनों या तो पॉजिटिव होंगे या तो नेगेटिव होंगे, तो आप जानते हो सेम चार्ज एक दूसरे को रिपल करेगा। तो हम coulomb's law से देखने क्या वाले, coulomb's law Q1 दो चार्ज के बीच लगने वाले फोर्स के लिए है। तो Q1 और Q2 एक लाइन पे एक्ट, मतलब एक्ट करेंगे, इस लाइन पे एक्ट होंगे, तो Q2 Q1 को रिपल करेगा एक फोर्स से, तो इसे कहेंगे F12, force on 1 due to 2। और Q1 Q2 को रिपल करेगा किस फोर्स से, F21, force on 2 due to 1। तो ये ओवरऑल क्या है, कॉन्सेप्ट है coulomb's law का कि Q1 पे Q2 फोर्स लगाएगा और Q2 पे Q1 फोर्स लगाएगा। तो coulomb's law क्या कहता है, ये तीन स्टेप पे बातें होती हैं इसमें। स्टेटमेंट फर्स्ट है coulomb's law का। तो पहला स्टेटमेंट coulomb's law कहता है कि the force between two charges is directly proportional to the product of charge. मतलब जो फोर्स होगा, मान लेते हैं इन दोनों के बीच पहले F12 की बात कर लेते हैं, तो जो F12 लग रहा है ये डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल है, Q1 और Q2 के। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब आप जानते हो कि एक अगर इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा इंक्रीज होगा। इसका कहने का मतलब ये होगा कि मान लेते हैं Q1 यहाँ पे, Q2 यहाँ पे, जैसे जैसे Q1 का साइज बड़ा होगा, चार्ज की वैल्यू बड़ी होगी, वैसे वैसे जो F12 होगा, फोर्स होगा, वो ज़्यादा ज़्यादा बड़ा होता चला जाएगा, यहाँ पे लगने वाले फोर्स की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। ऐसे ही अगर इस चार्ज की वैल्यू को बढ़ाते जाओगे तो इन दोनों के बीच का फोर्स क्या हो जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो अगर दूरी कांस्टेंट है तो चार्ज के वैल्यू को बढ़ाने पे फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ये स्टेटमेंट नंबर वन कहता है। स्टेटमेंट नंबर टू कहता है।
तो ये इसको मान लेंगे क्वेश्चन नंबर वन। दूसरा कहता है कि F inversely proportional to the R square. अब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है ये समझिए। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि एक के बढ़ने पे दूसरा घट जाए। इसका मतलब अगर आप दूरी को बढ़ाओगे तो फोर्स की वैल्यू घटेगी, और यहाँ स्क्वायर लगाया, स्क्वायर का मतलब क्या होगा, तेज़ी से घटेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम सेपरेशन दो गुना कर देते हैं, मान लेते हैं दूरी दो गुना हो गई, तो force into one upon R क्या था, इसको टू आर कर देते हैं, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, one upon four R square. तो कहने का मतलब ये हो गया कि जो फोर्स क्या हो जाएगा वो चार गुना कम हो जाएगा। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब कम होना। अगर हम फोर्स को, दूरी को तीन गुना बढ़ा दें, आर पहले था अब इसे क्या कर दे थ्री आर, तो थ्री आर का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन अपॉन थ्री थ्री जा नाइन आर स्क्वायर. फोर्स कितना गुना कम हो जाएगा, नौ गुना कम हो जाएगा। तो जैसे जैसे आप दूरी बढ़ाओगे फोर्स की वैल्यू काफ़ी तेज़ी से कम होती चली जाएगी। तो पहला स्टेटमेंट आपने देखा, पहला क्या था कि दोनों के प्रोडक्ट के the force between two charges is directly proportional to the magnitude of the charge and inversely proportional, and the second statement is that the force between two charges is inversely proportional to the square of distance between them, that is the distance between two charges is small r and if you square it then F inversely proportional to 1 by r square. So from equation first and second, so equation first and second क्या कहता है कि जो एफ वन टू होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा Q one Q two by R square के। आप जानते हो जब हम प्रोपोर्शनल हटाते हैं तो एक कांस्टेंट लगाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा K Q one Q two by R square, जहाँ पर के क्या होगा एक कांस्टेंट होगा, इसे कहते हैं coulomb कांस्टेंट। तो यहाँ पे ये आपका बना coulomb's law का formula K F is equal to K Q one Q two by R square. अब Coulomb's कांस्टेंट के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught और इसकी वैल्यू होगी eight point nine nine into ten the power into ten the power nine, या ये बराबर होगा nine into ten the power nine के। तो आपका coulomb's law का जो फोर्स का डेफिनेशन होगा एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. और अगर हम one upon four pi epsilon naught की वैल्यू रख दें तो एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा nine into ten the power nine into Q one Q two by R square.
तो इस फार्मूले से हम क्या निकाल सकते हैं, Q1 Q2 अगर दो चार्ज दिए हैं, इनके बीच कुछ दूरी है, तो हम क्या निकाल सकते हैं, वैल्यू ऑफ फोर्स, दो चार्ज के बीच लगने वाले फोर्स को निकाल सकते हैं। तो अभी दो फैक्टर मैंने बताए थे। इक्वेशन फर्स्ट में कहा गया था कि Q1 Q2 पे डिपेंड होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। इक्वेशन टू कहता है कि फोर्स इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उनके बीच की दूरी के स्क्वायर के। एक थर्ड फैक्टर है जो coulomb's law में आपको मिलेगा, यहाँ पे हम एप्सिलॉन नॉट मिलेगा। अब इसकी बात करते हैं अगले topic में कि what is epsilon naught. तो coulomb's law का formula जो हमारा बन के आया वो क्या है, F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. यहाँ पे हमने एक टर्म देखा one upon four pi epsilon naught, okay, जिसकी वैल्यू होती है nine into ten the power nine. तो यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट को क्या बोला जाता है, Permitivity. क्या बोला जाएगा, Permitivity. तो अगली हेडिंग हमारी होगी एप्सिलॉन नॉट, जिसे क्या बोला जाता है, Permitivity, Permitivity कांस्टेंट। तो Permitivity कांस्टेंट है, बट ये एक कांस्टेंट नहीं होता। इसकी value nine into ten the power nine air या आप कह सकते हो स्पेस में होता है, लेकिन ये एक्चुअली एक कांस्टेंट नहीं है। What is permitivity, समझते हैं इसे। In general permittivity is not a constant, it is a very it it can vary with medium and field and temperature and lot of other factors, and its unit is coulomb per newton per meter square. And जैसा कि आप देख सकते हो इसकी वैल्यू एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू दी जाएगी one upon four pi epsilon naught. अगर आपका eight point nine nine into ten the power nine है तो एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन, जैसे फोर पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर का यूज करेंगे, एंड एप्सिलॉन, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू जो यहाँ पे होगी वो eight in eight point eight eight into ten the power nine हम वैल्यू रख देंगे किसकी, जो कि one upon four pi epsilon naught total value यहाँ पे मिली। तो एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू आपकी निकल के आई है eight point eight five into ten the power minus twelve coulomb square per newton metre square. तो इस तरह से आप एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू देख सकते हो क्या होती है, eight point eight five into ten the power minus twelve coulomb square per newton metre square. तो अब आपको यहाँ पे मैं बता दूँ एप्सिलॉन नॉट क्या है। एप्सिलॉन नॉट वो वैल्यू होती है जैसे कि Q1 और Q2 जो चार्ज होते हैं Coulomb's law कहता है कि Q1 Q2 के प्रोडक्ट के और स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस बिटवीन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। बट यहाँ पे अगर कोई medium है या कहीं पे टेम्परेचर कम ज़्यादा हो रहा है या कोई इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाता है या कोई फ्रिक्वेंसी डिस्टर्बेंस आ जाता है, तो Q1 और Q2 के बीच लगने वाली फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाती है। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे आने वाले medium को कौन डिफाइन करता है, एप्सिलॉन not. Epsilon not की वजह से किसकी वैल्यू चेंज हो सकती है, दो बॉडी के बीच लगने, दो चार्ज के बीच लगने वाले फोर्स की वैल्यू चेंज हो सकती है। तो ये रहा आपका coulomb's law. इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है find the force between two point charge of eight coulomb and ten coulomb separated at a distance of two metre. फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। Find the force between two point charge of eight coulomb and ten coulomb separated at a distance of two metre. तो इसका सोल्यूशन इसका देखते हैं। फोर्स हमें निकालना है, दिया क्या गया है, चार्ज Q1 एक है एट coulomb का और दूसरा है टेन coulomb का, और इनके बीच की दूरी को हम r से लिखते हैं। ये कितने मीटर की है, टू मीटर की है। तो आपको क्या निकालना है, फोर्स की वैल्यू, F की वैल्यू। आपको formula पता है, F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. F की वैल्यू होगी आपकी nine into ten the power nine. Q one की वैल्यू कितनी है, एट है, Q2 की वैल्यू टेन और इनके बीच की दूरी टू है, तो टू क्रॉस टू, टू वन जा टू, टू फोर जा फोर, टू जा एट, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, नाइन टू जा एटीन, और यहाँ पे टेन नाइन है और यहाँ पे पावर वन है, तो आप जानते हो पावर ऐड हो जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ten to the power ten force की वैल्यू, या इसे लिख सकते हैं F is equal to one point eight into ten to the power eleven newton. तो आप देख सकते हैं कि कितने आसानी से coulomb's law Q1 और Q2 के बीच, जो कि दो मीटर दूरी पे रखे गए, उनके बीच का फोर्स बता देता है। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट numerical की ओर, और, और आपका क्वेश्चन ये रहा। Two identical charge applied a force of four newton are separated at a distance of six metre, find the value of charges. Solution देखते हैं इसका। सोल्यूशन कह रहा है कि दो आइडेंटिकल चार्ज हैं, मतलब जो दोनों चार्ज होंगे उनकी वैल्यू सेम होगी। तो मान लेते हैं Q1 और Q2 की वैल्यू सेम है, जो कि Q के बराबर है।
फिर क्वेश्चन कह रहा है, अगर आप देखेंगे तो इनके बीच लगने वाला फोर्स 4 न्यूटन और ये 6 मीटर दूरी पे है। जो फोर्स है वो कितना है, 4 न्यूटन का, और जो कि दूरी जो है वो 6 मीटर दूरी पे रखे गए हैं। हमें क्या निकालना है, चार्ज की वैल्यू। आखिर ये Q1 Q2 की वैल्यू क्या होगी। तो आप फिर से coulomb's law का यूज करेंगे, one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Force की वैल्यू आप जानते हो कितना दिया है यहाँ पे, 4। आप one upon four pi epsilon naught की value nine into ten the power कितनी होगी, 9। Q one Q two identical है तो इन दोनों को Q मान लेंगे और R की वैल्यू है 6, तो 6 क्रॉस ही हो जाएगा 6। वैल्यू ट्रांसफ़र करेंगे तो ये आएगा 4 into six into six upon
Nine into ten the power nine, three two जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। सो हम देख सकते हैं ten the power nine into four into two into two is equal to Q square. So यहाँ से क्यू स्क्वायर आपको मिलेगा फोर टू जा एट, एट टू जा sixteen into ten the power nine. So Q is equal to under root sixteen into ten the power nine. So Q is equal to four into ten the power three. तो यहाँ से आप देख सकते हैं Q1 और Q2 की वैल्यू आपको मिलेगी Q1 is equal to Q two is equal to four into ten the power three.
इसी के साथ आज आपका coulomb's law का ये पार्ट ख़त्म होता है और इससे रिलेटेड कई सारे न्यूमेरिकल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं।
उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का topic समझ में आया होगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, आगे के topic को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you, have a nice day.